Hello students, welcome back. I am Payal और today we will learn about the varnmala. In varnmala स्वर और व्यंजन, स्वर और व्यंजन। स्वर मीन्स होते हैं वॉवेल्स। स्वर को हम इंग्लिश में बोलते हैं वॉवेल्स और व्यंजन को हम बोलते हैं कॉन्सोनेंट्स। व्यंजन को हम बोलते हैं कॉन्सोनेंट्स। जो हमारा कॉन्सोनेंट्स होता है वो क से स्टार्ट होता है और जो हमारा स्वर है वो अ से स्टार्ट होता है। यहाँ पर बच्चों मैं आपसे एक क्वेश्चन करती हूँ, क्या आपको पता है इंग्लिश में कितने वॉवल्स होते हैं? अगर आपको नहीं पता कि इंग्लिश में वॉवल्स कितने होते हैं, क्या होता है वॉवल्स, तो आपको इंग्लिश के ग्रामर में भी ये पढ़ लेना चाहिए। मैंने इस पे भी वीडियो बनाई है, आप उस पे जाकर इंग्लिश के वॉवल्स के बारे में स्टडी कर सकते हैं। उसमें भी वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स ये ग्रामर में बेसिक है। जैसे इंग्लिश में बेसिक ग्रामर वहाँ से स्टार्ट होता है, उसी तरीके से हिंदी में भी स्वर और व्यंजन, वॉवल्स और कॉन्सोनेंट से ही बेसिक ग्रामर स्टार्ट होता है। सो सबसे पहले अगर आप ये लर्न कर लेते हो तो आपको सब कुछ आ जाएगा हिंदी में। रीडिंग, राइटिंग, कैसे आपको लिखना है, बोलना है, पढ़ना है, आपको सब कुछ आ जाएगा। सो, पहले मैं आपको इसके ग्रामर के बारे में बताऊंगी और फिर हम varnmala के बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट में है देखो ग्रामर। आओ हिंदी varnmala को समझे, आओ हिंदी varnmala को समझे। Let's understand the Hindi alphabet. जैसे कि इंग्लिश में अल्फ़ाबेट होते हैं ए से लेके जेड तक के, वैसे हिंदी में भी वर्ण, varnmala को अल्फ़ाबेट्स बोल सकते हैं हम इंग्लिश में। वर्ण या अक्षर, वर्ण या अक्षर, वर्ण या अक्षर ध्वनियों के निश्चित चिन्ह होते हैं। इनमें इनके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते, जैसे अ, क, म आदि। सो वर्ण या फिर अक्षर, जैसे कि समझ जाइए अ ये क्या है, अक्षर है। क क्या है, ये अक्षर है। म क्या है, अक्षर है। वर्ण यानी कि उससे स्टार्टिंग रहती है, जैसे कि क। सो हम इसको क्या कर सकते, डिवाइड नहीं कर सकते। इसमें ये बताया गया है कि हम उसे डिवाइड नहीं कर सकते, टुकड़े नहीं कर सकते। जैसे कि हमारे पास एक चौक का पीस है, हम उसे अगर वो लॉन्ग रहा तो हम उसे तोड़ सकते, उसके शायद दो या तीन टुकड़े हो जाए। उसी तरीके से अगर समझ जाइए हिंदी में कोई शब्द है जैसे कि कमल लिखा हुआ है, सो कमल है तो हम उसे कमल को क म ल हम अलग अलग कर सकते हैं। तीनों शब्द अलग हो गए, यानी कि हमने उसे डिवाइड कर दिया, लेकिन उनके अधिक टुकड़े नहीं कर सकते। यानी कि अ अ में एक ही शब्द है, आप उसको डिवाइड कर सकते हो? नहीं कर सकते। इसलिए इसे वर्ण या अक्षर कहा जाता है, उनके टुकड़े नहीं किए जा सकते। बस हमें यही ध्यान रखना है। varnmal, varnmal मीन्स सारे वर्णों या अक्षरों का क्रमबद्ध समूह varnmal कहलाता है। वर्ण दो प्रकार के होते हैं। क्या बताया गया यहाँ? सारे वर्णों या अक्षरों का क्रमबद्ध समूह varnmal कहलाता है। जो हमारे सारे शब्द है उसका जो समूह है, यानी कि जो ग्रुप है, यानी टोटल, उसको हम क्या बोलेंगे? समूह बोलेंगे। उस जैसे कि अ से लेके जो पूरे अक्षर हो गए उसे हम बोलेंगे varnmal. जैसे varnmal में वॉवल्स यानी कि स्वर और कॉन्सोनेंट्स अलग-अलग है, लेकिन हम सभी को मिला के क्या बोलेंगे? varnmal. हम सभी को मिला के बोलेंगे varnmal. लेकिन फिर अगर हम आगे देखेंगे, आगे देखेंगे जो हमारा टोटल है स्वर और व्यंजन, वॉवेल्स और कॉन्सोनेंट्स दोनों को मिला के हम बोलेंगे varnmal. लेकिन यहाँ अलग से दिया गया स्वर। अब स्वर क्या होता है? स्वर के बारे में पढ़ते हैं। स्वर वे वर्ण होते हैं जो अपने आप में स्वतंत्र होते हैं, उन्हें बोलने के लिए किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती। हिंदी में अ से औ तक ग्यारह स्वर है।
स्वर कितने हैं? ग्यारह। हमें ये हमेशा याद रखना है। Important grammar, important grammar, Hindi का इम्पोर्टेंट ग्रामर क्या हो जाता है? हिंदी में कितने स्वर होते हैं? तो हिंदी में ग्यारह स्वर होते हैं, अ से औ तक, अ से औ तक। सो अम और आह क्या है उसके बारे में मैं आगे बताती हूँ। व्यंजन, व्यंजन मीन्स कॉन्सोनेंट, व्यंजन मीन्स कॉन्सोनेंट। ऐसे वर्ण जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं व्यंजन कहलाते हैं। हिंदी वर्णमाला क से ह तक तैंतीस व्यंजन हैं। अब व्यंजन कॉन्सोनेंट्स कहाँ से कहाँ तक के हैं? क से ह तक। क से ह तक क्या है हमारा? व्यंजन है। क से ह तक व्यंजन है। हाउ मेनी व्यंजन्स? थर्टी थ्री। हमारे स्वर ग्यारह है हिंदी में और व्यंजन तैंतीस है। स्वर ग्यारह अ से औ तक और व्यंजन है तैंतीस क से ह तक। अब आपको मैं ये तीनों बात फिर से बता रही हूँ। वर्णमाला मीन्स जो क से सॉरी जो हमारा वर्णमाला है वो पूरा अ से लेके ह तक के, इसे हम वर्णमाला बोलेंगे। लेकिन स्वर, स्वर मीन्स अ से औ तक के आएगा सिर्फ और ग्यारह रहेंगे। व्यंजन कॉन्सोनेंट्स थर्टी थ्री, थर्टी थ्री, क से ह तक, क से ह तक। और वर्णमाला क्या है? पूरा समूह है, पूरे ग्रुप को बोलते हैं हम वर्णमाला। व्यंजन हमारा हो गया अ से औ तक के ग्यारह स्वर और हमारा व्यंजन हो गया क से ह तक तैतीस, यानी थर्टी थ्री। संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन जैसे कि श, त्र, ज्ञ, ये क्या है? संयुक्त व्यंजन है। श, त्र, ज्ञ, ये क्या है? संयुक्त व्यंजन। ये दो व्यंजनों के मिलने से बने हैं। आपको पता है, जैसे कि ये जो शब्द हो गए श, त्र, ज्ञ, इनका उच्चारण दो शब्दों से है।
अतिरिक्त व्यंजन, अतिरिक्त व्यंजन ड, ढ अतिरिक्त व्यंजन है। ये आपने देखा होगा उस लाइन में एक्स्ट्रा होते हैं, ड भी होता है फिर बाजू में होता है बिंदु देके, एक नॉर्मल होता है और इसमें बिंदु है, स्मॉल डॉट है, इसे बोलते हैं हम अतिरिक्त व्यंजन। इनमें कोई भी शब्द प्रारंभ नहीं होता है, इनसे कोई भी शब्द प्रारंभ नहीं होता है। ये दोनों एक ऐसे शब्द हैं जिससे जैसे कि क, क से कमल, क से ककड़ी, क से कछुआ। सो क से क्या हुआ, बहुत सारे शब्द स्टार्टिंग में आ गए। लेकिन ड और ढ, ड और ढ इससे कोई भी शब्द नहीं आता जिसमें बिंदु है, जिसमें बिंदु है, जिसमें बिंदु नहीं है वो शब्दों से तो जैसे कि ढक्कन हो गया, डमरू हो गया, लेकिन जिसमें बिंदु है उन शब्दों से कोई भी शब्द स्टार्ट नहीं होगा, यानी कि प्रारंभ नहीं होगा। उस शब्द से कोई भी शब्द स्टार्ट नहीं होगा। अ अन अनुसार, अन अनुस्वार, अंग को अनुस्वार कहते हैं। अंग को क्या कहते हैं? अनुस्वार कहते हैं। इसका उच्चारण नाक से होता है। अन, यस बोल के देखो, अन। इसको हमें नाक से बोलना पड़ता है, अन, राइट, नाक से इसका उच्चारण होता है। अनुस्वार का चिन्ह है, अनुस्वार का चिन्ह क्या है? बिंदु। अनुस्वार का चिन्ह क्या है? बिंदु। जैसे कि शंख, शंख में बिंदु आया। बंदर, बंदर में बिंदु आया। पलंग, पलंग में ल के ऊपर बिंदु है, आदि। सो अम क्या है? अपना अनुस्वार है। अम अनुस्वार। आह, नेक्स्ट is आह। अह अनुनासिक, अह अनुनासिक। अ को अनुनासिक कहते हैं, अ को अनुनासिक कहते हैं। इसे चंद्रबिंदु भी कहते हैं, इसे चंद्रबिंदु भी कहते हैं।
आपको मैं जैसे सेंटेंस बोलती हूँ, आपको भी ये रिपीट करना चाहिए। इसका चिन्ह चंद्रमा जैसा होता है। इसका चिन्ह कैसा होता है? हाफ़ राउंड एंड बिंदु, हाफ़ राउंड एंड बिंदु। इसका उच्चारण नाक और मुँह दोनों से होता है। इसका उच्चारण नाक और मुँह दोनों से होता है, जैसे कि चाँद, पाँच, सांप आदि। इसमें सभी में चंद्र बिंदु का यूज किया गया है। अनुनासिक, अनुनासिक चंद्र बिंदु भी कहते हैं। विसर्ग, विसर्ग, विसर्ग यानी कि आहा, अन, आ, आहा को विसर्ग कहते हैं। इसका उच्चारण ह की तरह होता है। इसका चिन्ह कैसे दर्शाते हैं? इसके सिंबल्स क्या है? टू पॉइंट, दो डॉट से दिखाते हैं। हम इसे कैसे शब्दों में यूज करते हैं? जैसे प्रांत, सैन्य, अंत, नमः आदि में यूज करते हैं। इसे हम बोलते हैं विसर्ग। आह, ह का साउंड आता है। चंद्र बिंदु में जैसे कि चा, आ का साउंड आएगा। आ और न का दोनों का साउंड आएगा। अम में अनुस्वार, अतिरिक्त हमने देखा संयुक्त व्यंजन, व्यंजन, स्वर। एक बार फिर से रिपीट कर ले। वर्ण, वर्ण और अक्षर यानी कि जो शब्द होते हैं उसके टुकड़े हम फिर से नहीं कर सकते, उसे हम वर्ण या अक्षर बोलेंगे। वर्णमाला यानी कि जो पूरा ग्रुप हो गया, जैसे कि ए से लेके जेड तक के ए बी सी डी होती तो उसे पूरे को मिला के अल्फ़ाबेट्स बोलते हैं। वैसे ही वर्णमाला जो पूरा ग्रुप है, जो हमारे सभी है, उसको हम वर्णमाला बोलेंगे। अब स्वर क्या होता है? स्वर मीन्स वॉवल्स, अ से औ तक के ग्यारह हमारे स्वर है। व्यंजन मीन्स कॉन्सोनेंट्स, हमारे व्यंजन कितने हैं? क से ह तक के तैंतीस हमारे व्यंजन हैं। और संयुक्त यानी कि जो कि दो या तीन शब्दों के साउंड से मिलकर बने हुए हैं, जैसे कि श, त्र, ज्ञ, ये हम आगे की ग्रामर में और डिटेल में देखेंगे।
फिर संयुक्त व्यंजन, दो शब्दों या तीन शब्दों से मिलकर बने हुए शब्द। अतिरिक्त व्यंजन, ड और ढ, ये ऐसे शब्द है जिससे कोई भी शब्द स्टार्ट नहीं होता, कोई भी अक्षर स्टार्ट नहीं होता। जैसे कि कमल, ककड़ी, ये इनसे तो ये शब्द स्टार्ट होते हैं। ड से ढक्कन, डमरू, वो अलग है, लेकिन ये ड और ढ इसमें बिंदु दिया गया है, ये इससे कोई भी शब्द स्टार्ट नहीं होता, शुरुआत नहीं होती किसी भी शब्द की। अन अन मीन्स अनुस्वार, ये बिंदु से दर्शाया जाता है। वन बिंदु यानी कि एक पॉइंट से दर्शाया जाता है। अनुस्वार अनुस्वार यानी कि इसे हम चंद्र बिंदु भी कहते हैं। हाफ सर्कल और वन वन डॉट से हम दर्शाते हैं। विसर्ग विसर्ग मीन्स जैसे कि दो, विसर्ग किसे कहते हैं? आह आह में ह का साउंड आता है और इसमें दो बिंदु होते हैं।